अब दहिसर चेक नाका हो या फिर मुंबई का एसवी रोड, मुंबई करों को ट्रैफिक जाम का सामना बिल्कुल भी नहीं करना पड़ेगा। जी हां, 2023 मुंबई करों के लिए बहुत बड़ी राहत लेकर आया है। इस महीने से लोगों को सड़कों पर होने वाले ट्रैफिक जाम और लोकल ट्रेन की भीड़ से कुछ राहत मिल सकती है। उपनगर से मध्य मुंबई तक का लोगों का सफर आसान हो जाएगा। वर्ष के अंत तक वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे समेत उपनगर की सड़कों का ट्रैफिक काफी हद तक घटने की उम्मीद है। इसकी मुख्य वजह है कि मेट्रो की तीन लाइन पर सेवा शुरू हो चुकी है। 2023 में उपनगर के करीब छप्पन किलोमीटर के परिसर में मेट्रो का संचालन आरंभ हो जाएगा। छप्पन में से छियालीस किलोमीटर के मार्ग पर मेट्रो इस सप्ताह से दौड़ने लगेगी। मेट्रो के दौड़ने से लोगों के पास सार्वजनिक यातायात का एक और विकल्प उपलब्ध हो जाएगा। इसका सीधा असर वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पर पड़ेगा। एमएमआरडीए ने पूरे रूट पर मेट्रो के दौड़ने पर वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे का ट्रैफिक करीब 20 से 25 फीसदी कम होने का अनुमान लगाया है। मेट्रो सेवन और मेट्रो टू ए कॉरिडोर का निर्माण कार्य पूरा हो चुका है। 35 किलोमीटर के मार्ग पर मेट्रो को दौड़ाने के लिए एमएमआरडीए को मेट्रो सेवन और मेट्रो टू ए कॉरिडोर के पूरे रूट को रेल सुरक्षा आयुक्त सीआरएस का सर्टिफिकेट प्राप्त हो गया है। 20 जनवरी से आम यात्रियों के लिए मेट्रो के द्वार खुल जाएंगे। मेट्रो सेवन और मेट्रो टू ए से रोजाना करीब तीन से चार लाख यात्री यात्रा करेंगे। मेट्रो थ्री कॉरिडोर का काम छिहत्तर फीसदी पूरा करने के बाद एमएमआरसीएल ने सड़क से बैरिकेड हटाने की प्रक्रिया आरंभ कर दी है। एमएमआरसीएल वर्ष के अंत तक मार्ग पर रखे 80 फीसदी से अधिक बैरिकेड हटा देगी, जिससे ट्रैफिक जाम की समस्या कम होगी। मेट्रो सेवन और मेट्रो टू ए पर सेवा शुरू होने के बाद एमएमआरडीए का फोकस अन्य मेट्रो प्रोजेक्ट्स की रफ्तार बढ़ाने की होगी। खासकर मेट्रो टू बी के निर्माण रफ्तार बढ़ेगी। Bureau report, metro Mumbai.